दोस्तों, अगर आप भी यशस्वी Jaiswal को एक खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, अपनी खौफनाक बल्लेबाजी से यशस्वी ने रचा इतिहास तो इस खिलाड़ी का दीवाना हुआ पूरा क्रिकेट जगत। सिक्सर किंग युवराज सिंह से लेकर क्रिस गेल और महेंद्र सिंह धोनी ने यशस्वी की तारीफों के पुल बांधते हुए कह दिया, कुछ ऐसा सुनकर आप भी हो जाएँगे यशस्वी के फ़ैन। तो आखिर क्या कुछ बताया है आईपीएल के सबसे बड़े दिग्गजों ने, जिनका बयान लोगों को खूब पसंद आ रहा और क्या था के राहुल का अपना रिकॉर्ड तोड़ने वाले यशस्वी की उपलब्धि पर रिएक्शन, उन सभी के बयान हम आपको दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि yashasvi Jaiswal और केएल राहुल में कौन सबसे अधिक खतरनाक ओपनर बल्लेबाज है, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। दोस्तों, जिस करो या मरो के मुकाबले में कोलकाता को किसी भी कीमत पर जीत चाहिए थी, वहाँ उनके गढ़ ईडन गार्डन्स के मैदान पर दो भारतीय खिलाड़ी उनके लिए यमराज बनकर मैदान में उतरे, जहाँ चहल ने अपनी फिरकी से इतिहास रचते हुए कोलकाता को केवल एक रनों पर रोक दिया था। तो इस छोटे से लक्ष्य का पीछा करते हुए yashasvi Jaiswal ने इस कदर तबाही मचाई कि पूरा क्रिकेट जगत इस खिलाड़ी को सलाम करने पर मजबूर हो गया। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, यशस्वी ने पहले ही ओवर में चौके छक्कों की झड़ी लगाते हुए छब्बीस रन बटोर लिए थे, जिसे देखकर ही उनके तेवर लोगों को मालूम चल गए थे। लेकिन ये खिलाड़ी इतने में नहीं थमा, अपने सामने आने वाले हर एक गेंदबाज की धज्जियाँ उड़ाते हुए वो उनका करियर तबाह करने पर तुले हुए थे। देखते ही देखते बाउंड्री की बरसात करते हुए इस खिलाड़ी ने केवल तेरह गेंदों पर आईपीएल इतिहास का सबसे तेज अर्धशतक पूरा कर दिया और नया इतिहास रच दिया, जिसे देखकर तो पूरा स्टेडियम दंग रह गया था। वहीं हर कोई yashasvi Jaiswal के नारे लगा रहा था, तो वहीं इतने पर भी yashasvi Jaiswal थमे नहीं और उन्होंने ऑरेंज कैप की भी मज़बूत दावेदारी पेश करी और अपनी टीम को प्लेऑफ के एक कदम और करीब पहुँचा दिया। केवल इतना नहीं दोस्तों, उन्होंने आईपीएल इतिहास का सबसे तेज अर्धशतक पूरा करके केएल राहुल से लेकर क्रिस गेल के सभी रिकॉर्ड को चकनाचूर कर दिया। यह देखकर तो केएल राहुल के भी होश उड़े हुए थे और अब उन्होंने इस खिलाड़ी की जमकर तारीफ़ की। जी हाँ, राहुल ने कहा है कि वेल प्लेड यशस्वी, मुझे खुशी है कि एक भारतीय ने मेरा रिकॉर्ड तोड़ा है और जिस तरीके से तुमने तूफानी बल्लेबाजी की है, गेंदबाजों के मन में तुम्हारे नाम का डर बैठ गया होगा। देखकर बहुत अच्छा लगता है कि एक युवा खिलाड़ी आकर ऐसी परफॉर्मेंस ले रहा है। तुम्हारा भविष्य बहुत ब्राइट है, उसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो दोस्तों, यूनिवर्स बॉस क्रिस गेल भी yashasvi Jaiswal के दीवाने हो गए और उन्होंने यशस्वी की अद्भुत बल्लेबाजी पर बात करते हुए कहा है कि अविश्वसनीय बैटिंग यंग मैन, जब मैं बैटिंग देख रहा था तो मुझे लगा कि कोई नया क्रिस गेल मैदान में उतर आया है, फिर मैंने ध्यान से देखा तो yashasvi Jaiswal थे। उनकी बल्लेबाजी देखकर कोई नहीं कह सकता कि यह खिलाड़ी अभी इतना छोटी उम्र का है, उनमें अभी के दुनिया के महानतम खिलाड़ी बनने की क्षमता दिख रही है। मुझे तो लगता है कि वो मेरे और भी कई रिकॉर्ड्स को आसानी से तोड़ देंगे। जी हाँ दोस्तों, क्रिस गेल भी यशस्वी के बहुत बड़े फैन हो गए। तो वहीं अब खुद भारत की शान महेंद्र सिंह धोनी ने भी इस खिलाड़ी को भविष्य की हीरो बताते हुए कहा है कि जब मैंने यशस्वी को पहली बार देखा था तभी मुझे अंदाजा हो गया था इस खिलाड़ी का भविष्य बहुत आगे जाने वाला है। एक भारतीय होने के नाते मुझे बेहद खुशी है कि युवा खिलाड़ी आकर इस तरीके से परफॉर्मेंस दे रहे हैं, ये सब देखकर बहुत अच्छा लगता है। यशस्वी, आपने कमाल की बल्लेबाजी की और उम्मीद है कि केवल आईपीएल ही नहीं भारत के लिए आप ऐसे ही परफॉर्मेंस करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों, एक खुद सिक्सर किंग युवराज सिंह ने यशस्वी की तारीफ कसीदे पढ़ते हुए कहा है कि एक ओपनर हमें मिल चुका है जो दुनिया में नाम कमाने के लिए बैठा है। क्या कमाल की बल्लेबाजी की है, मुझे भी तुम्हें अपना फैन बना लिया है और इस उपलब्धि के लिए बहुत बहुत बधाई यशस्वी, तुम्हारा भविष्य बहुत ब्राइट है और बहुत जल्द टीम इंडिया की जर्सी तुम्हारा इंतजार कर रही है, इसका भी मुझे पूरा भरोसा है। जी हाँ दोस्तों, पूरा क्रिकेट जगत इस खिलाड़ी का दीवाना हो गया है, लेकिन आपको क्या लगता है इस जगत का यशस्वी को टीम इंडिया में मौका मिलना चाहिए या नहीं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।